भोजपुरी सिनेमा एक बार फिर से चचा में आ गया है जी हाँ एक बार फिर से भोजपुरी सिनेमा में आरोप प्रत्यारोप का दोर चालू हो गया है नमश्कार आप दीख रहे हैं दर्श न्यूज और मैं हूँ यदि आपके साथ भोजपुरी सिनेमा के जाने माने आक्टर और सिंगर खेसारी लाल यादव एक बार फिर विवादों में आ गए हैं और इस बार वज़ा काफी बड़ी है तर असल खेसारी लाल यादव और विवादों में आए हैं पर इस बार मामला काफी गंभीर हो गया है क्यूंकि काजल रगवानी ने उन पर निशाना साथते हुए कई सारे आरोप लगाए हैं एक इंटरव्यू के दौरान काजल रगवानी ने खेसारी लाल यादव पर काफी गंभीर आरोप लगाते हुए ये कह दिया कि अब वो खेसारी लाल यादव के साथ काम नहीं करना चाती है खेसारी लाल यादव पर ये भी आरोप लगाया है काजल रगवानी ने की शादी का जहासा दिया था उन्होंने जिया सही सुना आपने खेसारी लाल यादव पर काजल रगवानी जो की क्योंकि आए दिन किसी ना किसी कलकार के बीच विवाद होता रहता है खेसारी लाल यादव के अगर बात कर ले तो एक दो कलकारों को छोड़ कर भुचपुरी सिरेमा में कई ऐसे लोग है जिनके साथ उनके विवादों कुलिकर वो चर्चा में रहे इसमें नाम पवन सिंग का भी आता है जिया लोग समझ चुनाओ के दोरान भले ही दोनों एक साथ एक मंज पर दिखे हो खेसारी लाल यादव पहुचे थे पवन सी का समर्थन करने के लिए लेकिन दोनों के बीच का विवाद काफी बड़ा था इस बीच अपको ये जानकारी दे दे कि भोचपूरी सिनमा में सबसे ज़ादा विवाद है तो स्टार खेसारी लाल यादव को ही कहा जाता है इंडस्ट्री में खेसारी लाल यादव का एक-दो लोगों को छोड़कर करीब करीब सभी स्टास के साथ विवाद है अब इसमें काजल रगवानी का भी नाम जुड़ गया है भोजपूरी एक्षरस काजल रगवानी ने खेसारी लाल यादव पर इन दिनों जम करने शाना साधा है आए दिन किसी ना किसी यूट्यूब चानल को इंटरव्यू दे रही है और खेसारी लाल यादव की लगतार पोल खोल रही है पोल खोलने का मतलब है कि काजल रगवानी और खेसारी लाल यादव एक वक्त में बहुत अच्छे दोस्त हैं ये हम सभी जानते हैं और अब जिस प्रकार से काजल रगवानी पब्लिक प्लेस पर आकर के पब्लिक पोडियम पर आकर के एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पर आकर के खेसारी लाल यादव के बारे में तंज कस रही है बयान दे रही है आरोप लगा रही है तो इससे तो साप हो गया है कि अब दोनों के बीच की दोस्ती टूड गई इसलिए दोनों के बीच किस बात को लेकर विवाद है अब ये खुल कर बोल रही है काजल रगवानी काजल रगवानी ने एक इंटरव्यू दिया यूट्यूब चानल को और उसमें ये कह दिया कि मैंने उनके साथ कई फिल्मों में काम किया हमारी जोरी को लोगों ने काफी पसंद किया मगर जिस तरह से उनकी सोच है मुझे नहीं लगता उनके साथ काम करने जैसा है तो काजल रगवानी ने खेसारी लाल यादव पर आरोप लगाते वे ये कह दिया है कि उनको अब खेसारी लाल यादव के साथ काम करना सेफ नहीं लगता भोजपुरी आक्ट्रस ने आगे ये भी कह दिया कि खेसारी लाल यादव को बहुत ही नीची और गिरी हुई सोच है उनके पास तो देखिए कई गंभीर आरोप खेसारी लाल यादव पर काजल रगवानी अब लगाती नज़र आ रही है बता दे कि खेसारी लाल यादव और काजल रगवानी की जोड़ी भोजपूरी सिनेमा इंडस्ट्री की सबसे हिट जोड़ियों में सेख थी हलाकि दोनों स्टार्स अब साथ में काम नहीं करते खेसारी लाल यादव और काजल रगवानी के साथ में कई भुचपुरी फिल्मों ने भी इन दोनों ने काम किया था पर अब दोनों अलग-अलग हो गए हैं अब दोनों के 20 की दोस्ती तूट गई है और काजल रगवानी ने खेसारी लाल यादव पर आरोप लगाते वे ये कह दिया है कि उनके साथ काम करना सेब नहीं है उनकी सोच बेहद गिरी हुई है और छोटी सोच है खेसारी लाल यादव की तो काजल रगवानी ने इंटर्व्यू दिया है कई मीडिया चानल्स को, कई यूट्यूब चानल्स को और इस दोरान जम कर खेसारी लाल यादव पर आरोप लगाती नज़र आ रही है कई गंदे आरोप और भी खेसारी लाल यादव पर काजल रगवानी ने लगा है तो आप इस पूरे मामले पर क्या राय रखते हैं आप हमारे कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताइएगा अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी हमारे चानल को सब्सक्राइब कर ले साथ हमारे पेस्बूक, इस्टाग्राम और ट्विटर पेज को भी फॉलो जरूर करें